नमस्कार, मैं Sunil Verma आपका स्वागत करता हूं इंडिया के सबसे बड़े लर्निंग platform Unacademy पर। आप सभी को गुड इवनिंग। आप सभी का स्वागत है Environment Ecology अर्थात पर्यावरण पारिस्थितिकी की इस क्लास में। Environment Ecology हमारे UPSC CS के जो हमारा पूरा सेगमेंट है, जिले जो पूरा हमारा जीएस का पूरा एरिया है, सेगमेंट है, उसका सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है। और ये इम्पोर्टेंट इस वजह से है क्योंकि आपको पता है कि जो UPSC CSE का हमारा पेपर होता है उसमें न सिर्फ वह लोग पेपर देते हैं जिनको ias और आईपीएस बनना है, बल्कि उसमें वह लोग भी अपीयर होते हैं जिनको क्या बनना है, आईएफएस बनना है, अर्थात इंडियन फॉरेस्ट सर्विस में जाना है। इसके वजह से नंबर ऑफ क्वेश्चंस आप देखेंगे तो हर साल बढ़ रहे हैं। तो इन प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आपके पास Environment और Ecology की काफ़ी शानदार जब जानकारी होगी, डेप्थ जानकारी होगी, तभी आप उसके क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे। और मेरा प्रयास यही है कि आपको उसी तरह का कंटेंट दिया जाए। तो आइए, आप सबका स्वागत है पर्यावरण पारिस्थितिकी की इस क्लास में। हम लोग जुड़े हुए हैं इंडिया के सबसे बड़े लर्निंग platform Unacademy पर, जहां पर यह हमारा Environment Ecology की ये हमारी छठवीं क्लास है। पांच क्लासेस इससे पहले हो चुकी हैं, आपने उनको देखा होगा, समझा होगा। और जहां तक मुझे आप फीडबैक दे पाए हैं वह ये है कि आप समझने का प्रयास कर रहे हैं और मेरे लिए ये काफ़ी अच्छी बात है। आप में से बहुत से स्टूडेंट ऐसे हो सकते हैं जो आज पहली बार मुझसे जुड़े हैं, तो उनकी जिज्ञासा मेरे विषय में जानने की हो सकती है। मेरा नाम Sunil Verma है। मैं पिछले आठ वर्षों से मुखर्जी नगर दिल्ली के सबसे प्रतिष्ठित कोचिंग संस्थानों का फैकल्टी रहा हूं। अब मैं Unacademy के माध्यम से अपनी सेवाएं आप तक पहुंचा रहा हूं। मुझसे जुड़कर मेरा जो एक्सपीरियंस है ऑनलाइन ऑफलाइन पढ़ाने का, तीन लाख से अधिक स्टूडेंट को जो मैं गाइड कर चुका हूं, मेरा पूरा पढ़ाने का जो कार्यक्षेत्र रहा है मुखर्जी नगर दिल्ली रहा है। ये जो क्लास है ये भी आपसे मुखर्जी नगर दिल्ली से ही आप तक लाइव पहुंच रही है। तो आप क्या कर सकते हैं, मेरे एक्सपीरियंस का लाभ उठा सकते हैं। यह मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। इस टेलीग्राम चैनल का नाम है Sunil Verma Unacademy, लिंक इसका वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। इसको जब ज्वाइन कर लेंगे तो इससे क्या फ़ायदा होगा कि जब भी आपको Unacademy का कोई भी कोर्स लेना हो तो यहाँ पर आप मुझे डायरेक्ट पर्सनल मैसेज कर सकते हैं। जब ग्रुप में जुड़ जाएंगे तो इसका मैं एडमिन हूँ, मेरे प्रोफाइल पर क्लिक कीजिएगा, मैसेज भेज सकते हैं। इसके अलावा इस टेलीग्राम चैनल पर आपको इंडियन ज्योग्राफी, वर्ल्ड ज्योग्राफी और Environment की क्लास और साथ ही साथ करंट अफेयर्स के जो नोट्स हैं वो भी आपको प्राप्त हो जाएंगे। यहीं पर मैं एनसीईआरटी क्रांति जो बैच चला रहा हूं, अर्थात इसमें हम लोग ज्योग्राफी और पॉलिटी पढ़ने और समझने का प्रयास कर रहे हैं। तो ये जो क्लास है पूरी एनसीईआरटी की क्लास ये फ्री है। इसका भी जो लिंक है वो कहाँ मिलेगा, इसी टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा। ये क्लास होती है Unacademy.
लर्निंग ऐप पर। तो अगर आप बिल्कुल अच्छे तरीके से एनसीईआरटी पढ़ना चाहते हैं तो आप यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। जब भी आप कोर्स लेंगे तो आपके पास दो विकल्प होते हैं, आप प्लस कोर्स ले सकते हैं या फिर आइकॉनिक कोर्स ले सकते हैं। जब भी आप कोर्स लीजिएगा तो इस कोड को ध्यान दीजिएगा, इस कोड को जैसे यूज करेंगे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, आपको ऑफर मिल जाएंगे। मेरा सबसे बड़ी बात यह है कि जैसे आप इसको यूज करेंगे आपको मेरा गाइडेंस मिल जाएगा और साथ ही साथ आप देख सकते हैं टेन परसेंट डिस्काउंट तो आप प्राप्त करेंगे। कोई भी कोर्स लेने से पहले आप मुझसे एक बार संपर्क भी कर सकते हैं, टेलीग्राम पर मुझे मैसेज भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कॉम्बो Subscription. कॉम्बो में क्या होता है, जब आप जीएस के साथ साथ ऑप्शनल का भी Subscription लेते हैं तो इसको बोलते हैं कॉम्बो Subscription. यहाँ पर भी सेम कोड यूज कीजिएगा, आपको यहाँ पर डिस्काउंट मिलेगा और इस कोड को जैसे ही आप यूज करके आगे बढ़ेंगे, प्रोसेस को कंप्लीट करेंगे, आप मेरे गाइडेंस में आ जाएंगे। तो आप क्या कर सकते हैं, इससे मेरा गाइडेंस भी आप प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप कोई भी ऑप्शनल सब्जेक्ट लेते हैं, उसका भी कोर्स लेते हैं, तो सेम कोड से आप क्या कर सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। UPSC CSE GS mega combat का आयोजन कर किया जा रहा है, इसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। UPSC CSE test series चल रही है, इसमें भी आप इसी कोर्स से क्या कर सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। अगर आप इस समय दो साल या उससे अधिक समय का कोर्स लेते हैं तो आपको एक साल का एक्सटेंशन मिलेगा। किस कोर्स से? इस कोर्स से। तो ये जो ऑफर है आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको प्राप्त कर सकते हैं। कोई भी कोर्स लेने के लिए टेलीग्राम पर जुड़ जाइए, वहाँ पर मैसेज कर सकते हैं। आप देखिए Unacademy क्यों चुनना चाहिए, कुछ फीचर्स हैं, कुछ परिणाम हैं, कुछ टॉपर्स हैं, इनके आधार पर आप डिसीजन ले सकते हैं कि Unacademy के साथ जो आपकी जर्नी है वह कितनी बेहतर हो सकती है। अगर कोर्स आप ईएमआई पर लेना चाहते हैं तो भी ले सकते हैं, और ये कैसे ले सकते हैं आप इसकी जानकारी टेलीग्राम पर हमसे जुड़कर ले सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं, अगर अधिक जानकारी चाहिए हो तो आप यहाँ पर कॉल भी कर सकते हैं। तो ये जो नंबर है आप इस पर कॉल कीजिएगा, इनको बताइएगा हमें जो है कि इस कोर्स से कोर्स लेना है, प्लीज़ हमको कोर्स की जानकारी दीजिए, सभी आपको जानकारी मिल जाएगी। कोई भी दिक्कत आती है तो आप मुझे टेलीग्राम पर पर्सनल मैसेज भी कर सकते हैं। तो टेलीग्राम पर जब आप मुझे पर्सनल मैसेज करेंगे तो हमारी टीम क्या करेगी, आपको रिस्पॉन्ड करेगी। तो हम आ जाते हैं अपने क्लास पर और इसमें हमें बात करना है Environment Ecology के अपने छठवीं क्लास पर। आप सभी का स्वागत है, आप सभी का स्वागत है। Good evening, good evening, good evening, good evening. चलिए तो सेशन को स्टार्ट किया जाए, सेशन को स्टार्ट किया जाए। चलिए समय हमारे पास कम है तो सेशन को स्टार्ट करते हैं, समय को आ, सेशन को आगे बढ़ाते हैं। एक सेकेंड दीजिए मुझे, बस एक सेकेंड दीजिए।
चले, तो अभी तक जो हमारी जानकारी है उसमें हम काफ़ी चीज़ों को कवर कर चुके हैं। अब उसी सेगमेंट को आगे बढ़ाएंगे। हमने कहा था, हमने आपसे दो शब्द यूज किए थे और एक शब्द था पर्यावरण। पर्यावरण, पर्यावरण का मतलब क्या है? वह आवरण। पर्यावरण का मतलब क्या है? वह आवरण जिस आवरण में कोई जीव क्या करता है, अपना विकास करता है। आवरण क्या होगा? किसी भी जीव के चारों ओर का आवरण क्या होगा? वह कुछ उसके चारों ओर भौतिक चीजें होंगी और कुछ क्या होंगी, जैविक चीजें होंगी, जैविक चीजें होंगी। तो ये भौतिक और जैविक चीजों से हर जीव क्या है, घिरा हुआ है। हम आप कोई भी जीव लेंगे तो उसके चारों ओर क्या होगा, आपको कुछ भौतिक चीजें, भौतिक चीजों में आपको क्या दिखाई देगा, हम लोगों को दिखाई देगा मिट्टी हो सकता है, अर्थात स्थल भाग हो सकता है। हमें क्या दिखाई दे सकता है, जल दिखाई दे सकता है, जलमंडल हो सकता है, जल में भी क्या है, जीवन तो नहीं है लेकिन भौतिक। इसी की तरह आपको वायु दिखाई दे सकती है, वायु हो सकता है, आपको भौतिक रूप में अन्य चीजें आपको दिखाई दे सकते हैं। इसी तरह से अगर हम जैविक देखें तो जैविक में क्या होगा, हमें पेड़ पौधे दिखाई दे सकते हैं, हमें कई प्रकार के एनिमल्स दिखाई दे सकते हैं, राइट। तो ये सभी जो चीजें हैं, इन्हीं चीजों में जीव क्या है, घिरा हुआ है, और जीव क्या करता है, इन्हीं में सामंजस्य बैठाते हुए अपना विकास करता है। कोई भी जो जीव है, मान लो यह एक जीव है, है ना, कोई भी यह एक एनिमल हो सकता है। इस एनिमल को क्या होता है, किसी एरिया का एक क्षेत्र चाहिए होता है जहां पर वो रहेगा। वह क्षेत्र क्या हो सकता है, एनिमल का, वह स्थल वाला क्षेत्र हो सकता है या जल वाला क्षेत्र हो सकता है। जब वह रहेगा तो उसको कुछ भोजन चाहिए, भोजन का मतलब है कुछ और जीव चाहिए, कुछ और जीव चाहिए। साथ ही साथ अगर वह शाकाहारी जीव है तो उसको क्या चाहिए होगा, प्लांट्स चाहिए होगा, अर्थात पेड़ और पौधे चाहिए होंगे, पेड़ पौधे चाहिए होगा। इसी के साथ साथ वहां पर घास का भी क्षेत्र चाहिए होगा। वह जीव है तो उसको पानी भी चाहिए होगा। वह जीव है तो अकेला तो रहेगा नहीं, जीव का क्या होगा, कुछ और जीव चाहिए होंगे, अन्य प्रकार के एनिमल्स चाहिए होंगे। तो इस तरह से देखेंगे तो साथ ही साथ उसको हवा भी तो चाहिए, ऐसा तो नहीं होगा हवा नहीं चाहिए हो तो होगा उसको चीज। तो अगर हम देखें तो सभी जीवों के चारों ओर हमको क्या पता चलेगा कि जीव क्या है, कई तरह की क्रियाएं कर रहा है। उन क्रियाओं को करने के लिए उसको बहुत सी चीज़ों की ज़रूरत है। तो कल मैंने आपको एक शब्द बताया था, वह था इकोसिस्टम। वह बताया था मैंने इकोसिस्टम। और इकोसिस्टम को हमने क्या समझा था, इकोसिस्टम का तात्पर्य क्या है कि कोई जो जीव है, जो जीव है वह जो भी क्रियाएं कर रहा है, जो क्रियाएं वह करता है, उन क्रियाओं में आपको एक चीज देखने को मिलेगा कि वह क्या कर रहा है कि जिस वातावरण से घिरा हुआ है उसमें जो वह भौतिक और जैविक चीजें हैं उनसे क्या कर रहा है, अंतःक्रिया कर रहा है। उनसे क्या कर रहा है, अंतःक्रिया कर रहा है। अब जो यह अंतःक्रिया कर रहा है इसका क्या है, एक सिस्टम है। इसका क्या है, एक सिस्टम है। क्या सिस्टम है, देखिए फिर से समझिए। यह एक जीव है, इस जीव को अपना विकास करने के लिए क्या होगा, कहीं ना कहीं इसको स्थल चाहिए या जल चाहिए, वहां पर ये होगा। अब इसका सिस्टम यह है कि ये भोजन प्राप्त करेगा, तो भोजन किससे प्राप्त करेगा, या तो यह शाकाहारी जीव है तो ये घास फूस खाएगा या पेड़ पौधों को खाएगा, या फिर अगर मांसाहारी जीव है तो इसको क्या चाहिए, कुछ शाकाहारी जीव चाहिए। और साथ ही साथ ये क्या करेगा, जहां पर रहेगा उन चीज़ों, जहां ये जंगल वाले क्षेत्र में हो सकता है, ये घास के मैदान वाले क्षेत्र में हो सकता है, ये सागर वाले मैदान में हो सकता है, जहां भी रहेगा तो उसके चारों ओर जो चीज, जो जीव हैं, जो चीज़ें हैं, उनसे अंतःक्रिया करे। कल मैंने आपको बताया था कि यह जो हमारा इकोसिस्टम होता है, हमारा ये जो इकोसिस्टम होता है ये बहुत छोटा भी हो सकता है। कैसे, एक पेड़ के रूप में भी इकोसिस्टम हो सकता है। पेड़ के रूप में कैसे इकोसिस्टम हो सकता है, मान लो यह एक पूरा एरिया है, इस पर क्या है, यहाँ पर एक पेड़ है, यहाँ पर यह एक पेड़ है। अब इस पेड़ पर ही क्या होता है, इस क्षेत्र की चिड़िया आकर बैठती हैं। यह जो पेड़ है यहाँ की मिट्टी में यह अपना इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। यह जो पेड़ है इसी पेड़ के नीचे आकर कुछ जीव क्या करते हैं, सुस्ताते हैं। यह जो पेड़ है इस क्षेत्र में हवा की गति को क्या करता है, कम और ज्यादा करता है। कुल मिलाकर यह जो इकोसिस्टम है वह एक पेड़ भी हो सकता है, यह जो इकोसिस्टम है एक घास का मैदान भी हो सकता है, यह जो इकोसिस्टम है ये इसमें कोई बहुत बड़ा एरिया भी शामिल हो सकता है, बड़ा एरिया या क्षेत्र भी शामिल हो सकता है। यह क्या हो सकता है, एक तालाब भी हो सकता है, एक तालाब भी हो सकता है। अर्थात जो इकोसिस्टम होगा, जो इकोसिस्टम होगा वह डिपेंड करेगा कि आखिर हम उसको किस रूप में ले रहे हैं। तो इकोसिस्टम बहुत बड़ा भी हो सकता है। आपको पता है, मैंने एक शब्द और आपको समझाया था और वह है बायोस्फीयर। बायोस्फीयर इसको हिंदी में बोलते हैं जैवमंडल, इसको बोलते हैं जैवमंडल। तो जैवमंडल क्या, कौन सा एरिया है जहां पर जीवन संभव है, जहां पर जीवन क्या है, संभव। तो जीवन जहां जहां संभव है उस पूरे एरिया को हम जैवमंडल बोलते हैं। लेकिन इसको स्टडी करना हमारे लिए क्या है, पॉसिबल नहीं है। अर्थात इस पूरे जैवमंडल में कौन सा जीव किस तरह से क्रिया कर रहा है ये हम आसानी से नहीं सोच पाएंगे। लेकिन अगर हमें जीवों की अंतःक्रिया को करना है, समझना है, उसके सिस्टम को समझना है, तो हम क्या करें, इस बायोस्फीयर रिजर्व को कोई छोटे-छोटे इकोसिस्टम में बांट लें। जैसे हम क्या करें, इसको कैसे बांट सकते हैं, हम जितने भी घास क्षेत्र हैं उनके इकोसिस्टम को एक साथ देख लें, हम जितने भी जंगल का इकोसिस्टम है उसको समझ लें, जितने भी पर्वत के इकोसिस्टम है उसको समझ लें, जितने भी झील के इकोसिस्टम है उसको समझ लें, नदी के इकोसिस्टम को समझ लें, सागर और महासागर के इकोसिस्टम को समझ लें। अपने आप ऐसे ही सभी इकोसिस्टम को समझ लेंगे तो हमें क्या होगा, हमें पता चल जाएगा कि आखिर ये बायोस्फीयर हमारा, ये जो जैव मंडल है, ये कैसे काम करता है, पता चल जाएगा कि नहीं। तो हमारे लिए क्या हो जाएगा, काफी आसान है। इसीलिए जब हम Environment को समझने का प्रयास करते हैं तो इसमें इकोसिस्टम का रोल क्या हो जाता है, काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब मैंने आपसे कहा कि ये जो इकोसिस्टम है इसमें कुछ भौतिक चीजें और कुछ जो है जैविक चीजें होती हैं। तो ये जो भौतिक और जैविक चीजें हैं इन्हीं को समझना है। दरअसल हर इकोसिस्टम क्या है, कुछ भौतिक घटकों, भौतिक घटक और जैविक घटकों से मिला हुआ है, और जैविक घटकों से क्या है, मिलकर बनता है, जैविक घटक से यह मिलकर बनता है। तो हमें क्या करना है, इन भौतिक और जैविक घटकों को ही समझना है। तो एक एक करके हम समझेंगे। लेकिन जैसा कि हमको पता है कि जो हमारा ये पर्यावरण का या पर्यावरण पारिस्थितिकी के जो प्रश्न आते हैं, जो क्वेश्चंस आते हैं, वो सिर्फ ये आपसे नहीं पूछते हैं कि थ्योरी क्या है, वो आपसे थ्योरी नहीं पूछते, दरअसल क्या पूछते हैं कि आखिर करंट अफेयर से वो टॉपिक को आप कैसे जोड़कर देख रहे हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इन सब चीज़ों को, भौतिक घटकों भी समझेंगे और ये भी देखेंगे कि मानव ने इन भौतिक घटकों को कैसे प्रभावित किया है। अर्थात इसको अगर हम देखें तो हम क्या समझने जा रहे हैं, हम समझने जा रहे हैं कि यह जो हमारा इकोसिस्टम है, यह जो हमारा इकोसिस्टम है, इस इकोसिस्टम में क्या है, कुछ हमारे पास भौतिक घटक हैं, कुछ क्या है, भौतिक घटक हैं, और कुछ क्या है हमारे पास, जैविक घटक हैं, कुछ जैविक घटक हैं। अब जो भौतिक घटक हैं पहले उनको देखेंगे, फिर जैविक घटक को देखें। तो हमें यह देखना है कि आखिर ये भौतिक घटक क्या-क्या हैं, यह क्या-क्या है, ठीक है। पहले तो हम ये देखेंगे कि भौतिक घटक क्या, फिर ये देखेंगे कि आखिर मानव, मानव ने इन भौतिक घटकों को कैसे प्रभावित किया है, कैसे प्रभावित किया है और उसका प्रभाव किस रूप में दिख रहा है, प्रभाव हमें किस रूप में दिख रहा है, तब हम समझ पाएंगे कि आखिर हम अपने इकोसिस्टम को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। क्लियर है? क्लियर है? प्लीज बताइए, क्लियर है? क्लियर है? प्लीज बताइए, यहां तक क्लियर है?
चले तो अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं सेशन को। आपकी संख्या काफ़ी कम है बच्चों, आप सब लोगों की संख्या काफ़ी कम है। थोड़ा सेशन को अपने दोस्तों और मित्रों के साथ शेयर कर लीजिए, शेयर कर लीजिए, आपकी संख्या काफ़ी कम है। चल तो देखिए, भौतिक घटकों में अगर हम देखें तो हमारे लिए कुछ इंपॉर्टेंट घटक हमको पता चलते हैं। पहला है आपका वह है, जैसे मान लो एक घटक है जल। कोई भी जीव होगा उसको जल की मात्रा थोड़ी या ज़्यादा तो चाहिए होगी। जीवन उसका अगर अस्तित्व है तो उसको जल तो चाहिए होगा। तो एक हमारा भौतिक घटक है जल, इसी तरह एक भौतिक घटक है हमारा वायु, ठीक है, और इसी तरह से एक भौतिक घटक है हमारा, इसको ले सकते हैं स्थल अर्थात मिट्टी। तो ये जो मिट्टी है, स्थल है, यह इसी स्थल पर आपको क्या दिखाई देंगे, जितने भी एनिमल्स आपको दिख रहे हैं, अधिकांश एनिमल्स आपको कहाँ देखने को मिलेंगे, स्थल पर। जंगल में हो सकते हैं, घास के मैदान हो सकते हैं, दलदली क्षेत्र हो सकता है, पर्वत हो सकता है, पहाड़ हो सकता है, घाटी हो सकता है, है तो स्थल ही है ना, तो यह स्थल क्षेत्र। आप देखिए, अब इस जल को, आप जल जो कि एक भौतिक घटक है, इसको और व्यापक रूप में आप जल मंडल के संदर्भ में समझ सकते हैं। अर्थात जल मंडल अपने आप में एक भौतिक घटक है। ठीक इसी तरह से जब वायु की बात करते हैं तो इसी के साथ आप वायुमंडल को भी देख सकते हैं। स्थल जो देखते हैं तो इसको आप और व्यापक रूप में स्थल मंडल के रूप में आप देख सकते हैं। हम एक एक को लेते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं जल को, अर्थात ये जो जल है, तो जल क्या है, प्रत्येक जीव के लिए आवश्यक है, प्रत्येक जीव के लिए आवश्यक। हाँ, ये जरूर है कि किसी जीव के लिए, किसी जीव के लिए इसकी कम मात्रा चाहिए, किसी जीव के लिए इसकी जो मात्रा है वह कम हो सकती है, इसकी मात्रा कम उपयोगी, और किसी जीव के लिए, किसी जीव के लिए इसकी जो मात्रा है वह अधिक आवश्यकता हो सकती है। लेकिन जीवन, जल के जीवन के लिए क्या है, जल हमारे लिए महत्वपूर्ण है। तो सिर्फ यहां पर जीव के विकास के लिए जरूरी नहीं है, उसके पीने के लिए जल इंपॉर्टेंट नहीं है, बल्कि जीव कोई भी हो, चाहे वह एनिमल्स हो, एनिमल्स हो या फिर वह कोई प्लांट्स हो, क्या मुझे आप बता सकते हैं क्या इनके लिए पानी की उपस्थिति अनिवार्य है कि नहीं? तो पानी इनको चाहिए, पानी इनको पीने के लिए चाहिए, पानी इनको जो है कि अपने विकास के लिए चाहिए, अपने विकास के लिए चाहिए। अगर यहाँ पर पानी ना हो तो जितने प्लांट्स हैं ये क्या होंगे, ये सूख जाएंगे, ये क्या होंगे, सूख जाएंगे। तो पानी क्या है, इनके लिए इंपॉर्टेंट है। लेकिन दिक्कत यह है कि हमारे पास जो पानी की मात्रा है वो आपको पता है कि जो हमारे पास जल है जिस जल को हमने कहा, जल को हम किस रूप में देख रहे हैं? जलमंडल के रूप में देख रहे हैं। ध्यान दीजिएगा, जलमंडल के रूप में देख रहे हैं। तो जलमंडल का मतलब क्या है? जलमंडल का मतलब क्या है कि जहां पर भी जल है, जहां पर भी जल उपस्थित है। अब एक देख देखिए, जब जल की उपस्थिति की बात करते हैं तो हमें क्या देखना मिलेगा कि जल कहां पर है? स्थल पर भी है, स्थल पर भी है और सागर में भी है, स्थल पर भी है और सागर में भी, सागर या महासागर में भी है। आपको पता है कि जितना जल हमारे पास है उसका 97% जो जल है वह किसमें आता है? सागर और महासागर में। अर्थात पूरी पृथ्वी पर जितना जल है उसका 97% भाग और थोड़ा सा उससे ज़्यादा ही सागर और महासागर में। ये जल जो है वह क्या है? खारा है। ये क्या है? खारा, अर्थात सेलाइन है, सेलाइन है, नमकीन है। तो इसका प्रयोग हम नहीं कर सकते, इसका प्रयोग हम नहीं कर सकते। और जो स्थल पर जल है, यह जो जल है ये क्या है? अधिकांशतः क्या हुआ है? ग्लेशियर के रूप में, बर्फ और ग्लेशियर के रूप में। कहां पर मिलेगा ये? आपको मिलेगा जो आपका नॉर्थ पोल है, नॉर्थ पोल चले जाइए, साउथ पोल चले जाइए, नॉर्थ पोल और साउथ पोल, और जो माउंटेन्स हैं उन पर चले जाइए तो अधिकांश बर्फ आपको मिल जाएगी। ये जो बर्फ है, जो कि बर्फ और ग्लेशियर के रूप में है, लगभग दो प्रतिशत, two point four percent, two point four प्रतिशत आपका बर्फ इस रूप में। तो 97% यहां पर हो गया। और बाकी जो बर्फ है जिसका हम प्रयोग नहीं कर सकते बर्फ के रूप में, आप उसको पीने के लिए प्रयोग नहीं कर सकते, वो लगभग 2.4% है। बचा लगभग आपका 0.6 से लेकर 0.7%, 0.7% जो जल है वह क्या है, हमारे पास पीने के लिए उपलब्ध है। पीने के लिए, ये पीने के लिए उपलब्ध किस रूप में है? ये भूमिगत जल के रूप में है, यह भूमिगत जल के रूप में, यह आपके नदी और तालाब के रूप में, झील के रूप में, इन सब रूपों में है। लेकिन दिक्कत यह है कि इसकी जो मात्रा है वह कितना है, एक परसेंट से कम है। वह कितना है, एक परसेंट से कम। अब देखिए, तो हमने कहा, क्या मैं इसको मिटा दूं? क्या आप लोग नोट कर रहे हैं इसको? क्या आप इसको नोट कर रहे हैं? क्या क्या आप इसको नोट कर रहे हैं क्या? प्लीज बताइए, प्लीज बताइए, क्या आप इसको नोट कर रहे हैं? इरेज कर दें, चल यहाँ पर इरेज कर दें इसको। तो हमने कहा कि जितना भी जल है, वो जो जल है अधिकांश कहाँ पर है, लगभग 97% जल क्या है, सेलाइन है, खारा है। किसमें है? सागर और महासागर में। हमारे पास जो उपलब्ध जल है, जिसको जो फ्रेश वाटर के रूप में, साफ पानी के रूप में है, उसका भी अधिकांश भाग किसमें, बर्फ और ग्लेशियर के रूप में है, जिसको हम पीने के लिए प्रयोग नहीं कर सकते। अर्थात ये बर्फ और जो ग्लेशियर है, है तो फ्रेश वाटर, लेकिन हम इसको पी नहीं सकते। पीने योग्य जो पानी है हमारे पास वह एक प्रतिशत से कम है, पॉइंट सिक्स से लेकर पॉइंट सेवन परसेंट जो पानी है जिसको हम पी सकते हैं, वो भी किस में है, वो किस रूप, किस रूप में है, भूमिगत जल के रूप में है, नदी के रूप में है, झील के रूप में है, तालाब के रूप में। अब इसको थोड़ा सा और एक एंगल से समझिए, और एक एक एंगल से समझिए। तो हमने कहा जो जल है, जो जल है इसका 97% भाग क्या है, ये खारा है, ये क्या है, सेलाइन है, ये खारा है। और इसका अधिकांश जो भाग है, लगभग 2.4% जो भाग है, ये क्या है, है तो ये फ्रेश वाटर के रूप में है, तो फ्रेश वाटर के, लेकिन हम पीने के लिए इसका उपयोग नहीं कर सकते, लेकिन ये पीने योग्य नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यह बर्फ के रूप में है। और कहाँ पर है ये? यह ध्रुवीय क्षेत्र, यह हमारा जो नॉर्थ पोल है, जो साउथ पोल है और जो हमारे माउंटेन्स एरिया है वहां पर है। अब देखिए हमारे पास क्या पानी कितना बचा, लगभग 0.6 से लेकर 0.7% जो पानी है वह क्या है, पीने योग्य है, पीने योग्य। और यह जो पीने योग्य पानी है, हमने कहा ये कहाँ पर है, ये नदी में है, यह झील और तालाब में है, झील और तालाब में है, इसी में कुआं भी आ जाएगा, और साथ ही साथ भूमिगत जल के रूप में है, भूमिगत जल के रूप में। लेकिन समस्या यह है कि यह जो हमारे पास यह पानी है, यह पानी की मात्रा हमारी आवश्यकता का ये मात्रा जो है वह क्या है, काफी कम है, और यह मात्रा पहले से ही कम है, और हमने इसको क्या कर दिया है, प्रदूषित कर दिया है। हमने क्या कर दिया है, इसको प्रदूषित कर दिया है। अर्थात जो हमारे पास फ्रेश वाटर था भी, इसको भी हम क्या कर रहे हैं, प्रदूषित कर रहे हैं। और जब प्रदूषित कर रहे हैं तो कैसे प्रदूषित कर रहे हैं इसको, एक तो जो हमार इसकी रासायनिक संरचना थी, इसमें हमने क्या किया, परिवर्तन किया। रासायनिक संरचना, रासायनिक संरचना में कैसे हमने परिवर्तन किया, दरअसल हमने इसमें क्या किए हैं, बहुत से प्रदूषक मिला दिए हैं, प्रदूषक मिला दिए। दूसरा ये भी है कि ये जो हमारा नदी, तालाब, झील है, ये क्या हो रहे हैं, ये सूख रहे हैं, ये क्या हो रहे हैं, सूख रहे हैं। अर्थात हमने इनके क्षेत्र का अतिक्रमण किया है, क्षेत्र का क्या किया हमने, अतिक्रमण किया। और जब क्षेत्र का हमने क्या किया है, अतिक्रमण किया है, तो यह क्या हो रहे हैं, सूख रहे हैं। सूखने का मतलब यह है कि इसमें जो पानी है वो कम हो रहा है।
दूसरा, हमने क्या किया है, प्रदूषक तत्व इतने ज़्यादा मिलाए हैं जो हमारा जो भूमिगत जल है ये भी क्या हो चुका है, प्रदूषित हो चुका है, ये पीने योग्य बहुत कम बचा है। जो हमारी झील थी, जो हमारे नदियां थीं, ये सब क्या हो चुके हैं, इसमें प्रदूषण है। अर्थात ये जो प्रदूषक है कहाँ से पहुंचे, हमने जो कृषि कार्य किया, हमने जो औद्योगिक कार्य किया, हमने जो कृषि कार्य किया, जो हमने औद्योगिक कार्य किया, है ना, जो हमारा शहरीकरण हुआ, जो हम लोगों ने शहरीकरण किया, इन सब चीज़ों से हमने अपने पीने योग्य पानी को कम कर दिया। साथ ही साथ यह जो हमारा भूमिगत जल था, इस भूमिगत जल को अगर हमें बनाए रखना था तो इसको रिचार्ज करने की आवश्यकता थी। रिचार्ज करने का मतलब है कि भूमिगत जल का हम जितना दोहन करते हैं अगर उतना ही रिचार्ज होता रहता, अर्थात जितना पानी हम निकाल रहे हैं उतना पानी पहुंचता रहता तो पानी की कमी नहीं होती। लेकिन क्या हो रहा है, रिचार्ज ये कम हो पा रहा है। रिचार्ज का मतलब ये है कि मान लो यह एक गांव है, शहर है, कुछ भी है, इसमें यहाँ पर पानी जो भरा हुआ था, हम लोग क्या कर रहे हैं, एग्जाम्पल के लिए हम 100 लीटर क्या कर रहे हैं, पानी निकाल रहे हैं, लेकिन वर्षा के माध्यम से और अन्य तरीके से ये जो जल है रिस कर इसमें कम जा पा रहा है। जैसे आपने देखा होगा जब वर्षा होता है तो हमारा जो ग्राउंड वाटर है वो रिचार्ज होता है, लेकिन अब क्या हो रहा है, कई कारणों से ये रिचार्ज नहीं हो पा रहा है और मालूम चला हर साल हम 100 लीटर पानी निकाल रहे हैं और 80 लीटर ही रिचार्ज हो रहा है। तो धीरे धीरे क्या होगा, ये जो जल है ग्राउंड वाटर वो क्या होगा, कम होगा। क्यों यह रिचार्ज कम क्यों हो रहा है, रिचार्ज कम क्यों हो रहा है, इसके पीछे का कारण यह है कि हम लोगों ने पक्की संरचनाएं बना दी। हम लोगों ने क्या किया है, पक्की संरचनाएं बना दी हैं। पक्की संरचनाओं का मतलब यह है कि अब हमारा घर से लेकर वह सभी चीज जहां पर पानी, वर्षा का पानी रिस कर नीचे जाता, हमने उसको पक्का कर दिया है। साथ ही साथ हमने जो नाल हमने जो नाले बनाए हैं वो भी क्या है, पक्के हैं, तो कच्ची जमीन बची नहीं। आप खुद समझिए कि वर्षा का पानी होता है और वर्षा जब होती है तो अगर वह क्या हो, कच्चा जमीन हो तो उसमें से पानी की कुछ आ, मात्रा नीचे जमीन की ओर जाएगी। लेकिन हम लोगों ने क्या किया है, हर तरफ क्या किया है, हम लोगों ने पक्की संरचनाएं बना दी हैं। इनको बोला जाता है कंक्रीट के जंगल, इनको बोला जाता है कंक्रीट के जंगल। तो हम लोगों ने जहां पर कच्चा जमीन था, जहां पर घास का मैदान था, जहां पर जंगल था, उस भूमि को क्या कर दिया है, हमने पक्का कर दिया है। अब स्वाभाविक है कंक्रीट का जो जंगल है, यह जो प्लस्तर हुआ हुआ है, है ना, यह जो पूरा पक्का हमने कर दिया है, इससे होकर पानी का नीचे की जाना काफ़ी टफ है, काफ़ी कठिन है, तो नहीं जा पाता, पानी नीचे नहीं जा पाता। पानी जब नीचे नहीं जाएगा तो रिचार्ज कम होगा, रिचार्ज जब कम होगा तो जो ग्राउंड वाटर है वो क्या जाएगा, नीचे जाएगा। अब खुद समझिए, हमारे पास पानी, पीने योग्य पानी पॉइंट सिक्स से लेकर पॉइंट सेवन परसेंट तक बचा हुआ था। उसमें भी भूमिगत जल क्या हो रहा है, रिचार्ज नहीं हो रहा है। और जो भूमिगत जल कहीं-कहीं रिचार्ज हो रहा है उसमें कई तरह के हमको केमिकल देखने को मिल रहे हैं। केमिकल कहाँ से जाते हैं? हमारे घरों से निकलते हैं, हमारे खेतों से निकलते हैं, हमारे उद्योगों से निकलते हैं। और इसी प्रकार के जो प्रदूषक तत्व हैं वह झील, नदियों और तालाबों में देखने को मिल रहे हैं। अर्थात जहां से हम पहले फ्रेश वाटर प्राप्त करते थे वह सभी फ्रेश वाटर के जो सोर्स हैं इस समय क्या हो चुके हैं, प्रदूषित हो चुके हैं। तो इस तरह पे क्या पता चला कि जो हमारे पास जल है, जो जल है वह क्या हो चुका है, बहुत प्रदूषित हो चुका है। और जो प्रदूषित जल है यह क्या है, हमारे यहाँ पीने योग्य नहीं है। तो हम जैसे जैसे समय बढ़ रहा है जल संकट क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, जल संकट बढ़ रहा है। अभी देखो हम लोग सिर्फ जल को इस रूप में समझ रहे हैं कि जल पीने योग्य रूप में, अभी तो हमें इस जल को कई डायमेंशन से देखना है। यह हमारा एक क्या है, एक भौतिक घटक है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट घटक है, इसको हमें ध्यान से समझना होगा। क्लियर है? देखो आप देखो किसी क्लास को आप कैसे चेक करते हो मुझे नहीं पता कि आपका क्या तरीका होता है कि कोई क्लास कितनी बेहतर है, कितनी अच्छी है, कौन सी क्लास करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए। मैं जितना बता रहा हूँ, जिस डायमेंशन से बता रहा हूँ, आप Environment की 20-25 क्लासेस कर लो, उसके बाद जहाँ पर यूट्यूब से लेकर जहाँ पर भी आप देखना समझने का प्रयास करना, अपने आप घूम फिर के आप यही कहोगे ये क्लास क्या थी, बेस्ट थी। लेकिन उसके लिए क्या करना होगा, क्लास में समय से आना होगा। बीच में आते हैं समझ में नहीं आता, फिर आप कहते हो कि सर समझ में नहीं आया। अरे बच्चे, जब कहानी कहीं आप सोचो कथा चल रहा हो, कहानी चल रहा हो, बीच में जब जाओगे तो अब तो यही होगा ना कि आखिर व्यक्ति कौन, किसके विषय में बात हो रही है ना। चल, तो हमने कहा जल क्या हो रहा है, ये प्रदूषित हो रहा है। अब ये जो प्रदूषित जल है, ये जो जल प्रदूषित हो रहा है, इसके कारण क्या हो रहा है, जल संकट। कितना जल संकट है तो देखिए 22, आपको ये पता है एक दिन 22 मार्च को क्या मनाते हैं, कौन सा दिवस दिवस होता है? 22 मार्च को हम क्या, कौन सा दिवस मनाते हैं? 22 मार्च को कौन सा दिवस मनाते हैं, कोई बताएगा? 22 मार्च को कौन सा दिवस मनाते हैं? चलिए मैं आपसे क्या पूछूं, है ना, आप लोग तो, मैं कई बार सोचता हूं कि कमेंट में जाकर पूछ लूं, लेकिन पता चलता है कि यहाँ पर तो यही चल रहा है कि तुमने खाना खाया कि नहीं खाया, तुमने रात में सही से सोए थे या नहीं सोए थे, इस तरह की चीज़ें चल रही हैं। वहाँ तो कमेंट का लेवल ही अलग है। चलिए मैं ही खुद बता देता हूँ। तो 22 मार्च को हम लोगों ने क्या किया, विश्व जल दिवस मनाया, विश्व जल दिवस मनाया। तो जब विश्व जल दिवस हमने दो हज़ार को मनाया तो हमको एक डेटा मिला और डेटा वह यह मिला कि हमारे पूरे विश्व में अगर देखा जाए तो 1.6 अरब लोग, 1.6 अरब लोग क्या है, जल संकट का सामना कर रहे हैं, जल संकट का सामना कर रहे हैं। तो जल संकट अब क्या हुआ है, पहले जो जल की कमी थी वह हमको समझ में नहीं आती थी, लेकिन अभी 22 मार्च 2022 को हमारे यहाँ पर जो अंतर्राष्ट्रीय डेटा आया उसमें पता चला कि 1.6 अरब लोग जल संकट का सामना कर रहे हैं। आप कहोगे कि सर हमारे देश में ऐसी कंडीशन नहीं है। आपको बता देते हैं, हमारे यहाँ पर एक संस्था है जिसका नाम है नीति आयोग, जिसका नाम है नीति आयोग। तो नीति आयोग की रिपोर्ट है, नीति आयोग की रिपोर्ट है कि हमारे यहाँ पर 60 करोड़ लोग ऐसे हैं जिनको फ्रेश वाटर नहीं मिलता है। 60 करोड़ लोग ऐसे हैं जिनको समय पर फ्रेश वाटर की उपलब्धता सुचारू रूप से आसानी से उपलब्ध नहीं है। ये नीति आयोग की रिपोर्ट है। उसके अलावा अगर मैं आपको बताऊं तो भारत के, एक सेकेंड इसको मैं मिटाता हूं, चलो आगे बढ़ा लेते हैं। तो अगर आप देखें भारत के, हमारे देश के, हमारे देश का लगभग लगभग 40% एरिया ऐसा है, 40% एरिया ऐसा है जिसमें जल संकट की समस्या बढ़ती जा रही है, जल संकट की समस्या बढ़ती जा रही है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जल संकट की जो समस्या बढ़ रही है उसमें यह है कि जो सिर्फ भूमिगत जल, सिर्फ भूमिगत जल कम नहीं हो रहा है, बल्कि, बल्कि वहां पर जो नदियां हैं, नदियां हैं, जो झील हैं, जो तालाब हैं, जो तालाब हैं, सब में पानी क्या हो रहा है, इसकी कमी हो रही है। अर्थात जो पानी के सोर्स थे वह पानी के सोर्स खत्म हो रहे हैं। और लगभग 40% यह जो क्षेत्र है भारत का, यह आने वाले समय में एक भीषण, एक भीषण जल संकट की ओर बढ़ रहा है, जल संकट की ओर बढ़ रहा है। जल संकट इतना भयावह है, जल संकट इतना भयावह है कि आने वाले दो दशकों में, आने वाले दो दशकों में हमारा जो कृषि उत्पादन है, जो हमारा कृषि उत्पादन है वह वन थर्ड, एक तिहाई तक क्या हो सकता है, कम हो सकता है। कारण क्या है, पानी ही नहीं है। कारण क्या है, पानी ही नहीं है। तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि हमारे यहां पर जल की संकट कितनी समस्या है। ठीक है, अभी आपने अगर देखा, ये तो भारत, भारत के अगर कुछ क्षेत्रों को आप देखें, भारत के कुछ क्षेत्रों को देखें तो क्या होता है, अभी जब गर्मी का समय है, गर्मी का जो समय है, इसमें जल संकट बहुत बढ़ जाता है, जल संकट बहुत बढ़ जाता है। जैसे आप बुंदेलखंड वाला क्षेत्र देख लीजिए, बुंदेलखंड वाला क्षेत्र देख लीजिए, ऐसे ही महाराष्ट्र का जो विदर्भ वाला क्षेत्र वहां पर देख लीजिए।
ऐसे ही आप तेलंगाना को देख लीजिए, तेलंगाना वाला जो क्षेत्र वहां पर देख लीजिए। ठीक इसी तरह से हमारे यहाँ जितने भी अर्ध शुष्क क्षेत्र हैं उसको देख लीजिए, वहां पर क्या होता है, जल संकट बढ़ जाता है। होता क्या है कि गर्मी के बाद हमारे यहाँ पर मानसून आता जरूर है, हमारे यहाँ मानसून आता है, लेकिन दिक्कत यह है कि जो मानसून का जो पानी है, मानसून का पानी है, लगभग लगभग इसका 35% पानी ही हम प्रयोग कर पाते हैं, लगभग 35% पानी ही हम प्रयोग कर पाते हैं। बाकी 65% जो पानी है वह कहाँ चला जाता है, सागर और महासागर में चला जाता है, सागर और महासागर में चला जाता है। अर्थात यह इसका हम प्रयोग नहीं कर पाते और प्रयोग न कर पाने के कारण भविष्य के लिए हमारी चिंताएं क्या हो रही हैं, बढ़ती चली जा रही हैं। भविष्य के लिए हमारी चिंताएं बढ़ती चली जा रही हैं। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? प्लीज बताइए, क्लियर हुआ ये? यहां तक क्लियर हुआ? क्लियर है? अभी तो कुछ नहीं है, अभी तो देखो हमने एक फैक्टर लिया है, अभी तो इसको सोचो। तो अभी हमने आपको यह बताया कि हमने जो जल का इंपॉर्टेंस है वह सिर्फ और सिर्फ पीने के रूप में देखा। अब ये जो जल है अभी हमने किस रूप में इसको देखा, सिर्फ और सिर्फ इसको हम क्या कर रहे हैं, पीने के पानी के रूप में देख रहे हैं या फिर कृषि कार्य के रूप में देख रहे हैं। अर्थात जो जल संकट होगा उससे कृषि जैसी समस्या उत्पन्न होगी। अगर इस समस्या को और अगर आप वास्तविक रूप से अभी देखना चाहते हो किस रूप में है, तो आपको क्या करना होगा, एक एरिया देखना होगा, हॉर्न ऑफ अफ्रीका। ये जो नाम है आप इससे परिचित हैं क्या, Horn of Africa. Horn of Africa से आप परिचित हैं क्या? हॉर्न ऑफ अफ्रीका से आप परिचित हैं क्या? अगर हॉर्न ऑफ अफ्रीका से परिचित हैं तो यहां पर, यहां पर लगभग, यहां पर लगभग दो करोड़ से अधिक, दो करोड़ से अधिक लोग क्या हैं यहां पर भूखमरी का शिकार हैं, भूखमरी का शिकार है। और पता है भूखमरी क्यों है? क्योंकि वहां पर जल एकदम समाप्त हो गया, जल संकट यहां पर क्या है, बहुत ज्यादा बढ़ गया। ये जो हॉर्न ऑफ अफ्रीका है यहां पर लगभग, लगभग एक तिहाई, एक तिहाई जो पशु हैं वह क्या हो चुके हैं, मर चुके हैं, मर चुके हैं। अर्थात उनके लिए भी क्या था, जो पानी की उपलब्धता है वह समाप्त हो चुकी है, पशु क्या हो रहे हैं, मर रहे हैं। आप क्या कीजिएगा, गूगल कीजिए, अभी इसी समय भी कर सकते हैं, water crisis in, water crisis in Horn of Africa, आपको पता चलेगा कि वहां पर प्रत्येक दिन, प्रत्येक दिन क्या हो रहा है, पशु मर रहे हैं। यहाँ पर इस स्थिति इतनी विकराल है कि जो घास के क्षेत्र थे समाप्त हो चुके हैं, पेड़ पौधे समाप्त हो चुके हैं, पशु जो है कि चलते चलते गिरकर मर रहे हैं। और सिर्फ पशु नहीं मर रहे हैं, लोगों की भी यही स्थिति है, लोग भी क्या कर रहे हैं, भूख से तड़प कर और जल के अभाव से मर रहे हैं। यह कंडीशन है।
अब अभी तक हमने जल को सिर्फ और सिर्फ किस रूप में देखा, पीने योग्य रूप में देखा, कृषि कार्य के रूप में देखा, लेकिन जल सिर्फ इतना ही रोल नहीं है। जल का थोड़ा सा और एक डायमेंशन देखिए। तो हमने कहा यह जो जल है, यह जो जल है ये सिर्फ हमारे अस्तित्व के लिए, पीने के लिए नहीं है। दरअसल अगर आप जल के समझना चाहते हैं तो जल क्या करता है, आवास भी प्रदान करता है। जल भी क्या करता है, आवास भी प्रदान करता है। आवास किसको प्रदान करता है, इस पर निर्भर कई तरह के जीव होते हैं। जीव कौन से हो सकते हैं, यह प्लांट्स हो सकता है, यह एनिमल्स हो सकता है, यह एनिमल्स हो सकता है। और यह जो जल है ये सिर्फ हम इसको फ्रेश वाटर के रूप में नहीं देख सकते, बल्कि हमारे लिए जो ओशन है ये भी इंपॉर्टेंट है। लेकिन दिक्कत यह है कि हमने न सिर्फ फ्रेश वाटर को समाप्त किया है, बल्कि ओशन वाला जो पानी है इसको भी हमने प्रदूषित किया है, इसको भी प्रदूषित किया है। अब देखिए जब प्रदूषण ये हुआ तो जितने भी प्लांट्स और एनिमल्स यहां पर इनका आवास था, इन पर क्या हो रहा है, निगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है। आपने सुना होगा एक शब्द कोरल, कोरल जीव, प्रवाल भित्ति आपने सुना होगा। तो चाहे आप कोरल, अ, जो है कि जीव के संदर्भ में देख लीजिए, या फिर आप कछुओं के संदर्भ में देख लीजिए, आप कछुओं के संदर्भ में देख लीजिए, आप मछलियों के संदर्भ में देख लीजिए, आप जो सागरीय घास होते हैं, जो सागरीय घास होते हैं उसके संदर्भ में देख लीजिए, या फिर आप इसी सागर से हम कई प्रकार के अन्य जीव, जीवों का प्रयोग क्या करते हैं, खाने के रूप में करते हैं, जिसको हम लोग क्या करते हैं, ओशन फूड के नाम से बोलते हैं। तो उन संदर्भ में देख लीजिए, इनकी जो संख्या है, इनकी जो संख्या है वह क्या हो रही है, घट रही है। घट क्यों रही है, क्योंकि हमने सागर का भी जो जल था उसको भी प्रदूषित कर दिया। उसको कैसे प्रदूषित किया हम लोगों ने, हम लोगों ने अपने व्यापार के माध्यम से, हम जो व्यापार करने के लिए जो हम ऑयल टैंकर का, जहाज़ों का प्रयोग करते हैं, उनसे इतना ज़्यादा प्रदूषण, प्रदूषण होता है कि हम कह नहीं सकते। जैसे हम जितना ऑयल मंगा रहे हैं इसमें से बहुत से टैंकर लीकेज हो जाते हैं, तेल क्या हो गया, पानी पर, सागर पर फैल गया, वहाँ का जो जीव है वह समाप्त हो गया। फिर क्या होता है, हम इसी सागर में क्या करते हैं, हम जितना भी कूड़ा कचरा है, जितना भी कूड़ा कचरा है हम इसको फेंकते हैं। जितना भी हमारे यहाँ पर नदियों के माध्यम से जो कचरा जाता है, नदियों के माध्यम से जो प्रदूषण तत्व, प्रदूषक पदार्थ जाता है, कहां से, जो हमारा शहरी क्षेत्र है, जो हमारा शहरी क्षेत्र है या जो हमने कृषि कार्य में केमिकल प्रयोग किया, वो सब कहां जाता है, इसी सागर वाले क्षेत्र में जाता है। जो हम उद्योग लगा रहे हैं, जो हम कोस्टल एरिया में या कहीं पर उद्योग लगा रहे हैं, उनका जो पानी है, अर्थात जितना भी हमारे पास खराब चीजें हैं हम क्या कर रहे हैं, ओशन में फेंक रहे हैं, तो ओशन भी क्या हो रहा है, प्रदूषित हो रहा है। तो वहां की जो जैव विविधता है, ये जो ओशन है इसकी जो जैव विविधता है वो अभी क्या हो रही है, समाप्त हो रही है। जैव विविधता क्या हो रही है, कम हो रही है। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं, यही ओशन है जिसमें जो हमारे पास फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं, अर्थात जो समुद्री घास होते हैं, जो यह समुद्री घास होते हैं, यही समुद्री घास हमारे लिए क्या करते हैं, O2 देते हैं, ऑक्सीजन देते हैं। तो जब हम क्या कर रहे हैं, यह ओशन को प्रदूषित कर रहे हैं, तो समुद्री घास भी पर, इस पर भी निगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है और इससे क्या हो रहा है, हमारे लिए जो ऑक्सीजन की उपलब्धता है वह दिन प्रतिदिन क्या होती जा रही है, वह कम होती जा रही है। तो आप समझ पाए, ये जो ओशन है, ओशन को आप क्या समझिए, अर्थात जो ओशन वाला जो क्षेत्र है ये भी जल का एक भाग है। तो यह जो ओशन है यह सिर्फ हमारे लिए इस रूप में इंपॉर्टेंट नहीं है कि यहाँ से हम इस पर क्या करते हैं, व्यापार करते हैं, बल्कि इस ओशन वाले क्षेत्र में भी हजारों लाखों प्रकार के जीव अपना जीवन जीते हैं, लेकिन हम उसको क्या कर रहे हैं, प्रदूषित कर रहे हैं। हम समुद्र के क्षेत्र में हमारा जो अतिक्रमण है वह बढ़ता ही चला जा रहा है। क्लियर है? क्लियर है? यहां तक क्लियर हुआ? बिल्कुल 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 ठीक है। अच्छा, क्लियर है। चले आगे बढ़े, आगे बढ़े। तो ये हमने देखा वाटर के संदर्भ में। अब इसी वाटर को, इसी जल को प्रोटेक्ट करने का प्रयास हमको करना है। अर्थात यहां पर जो क्लियर पहला हम लोग निष्कर्ष निकाले कि जो हमारा एक भौतिक घटक था, हमारा एक भौतिक घटक है वह है जल। ये जो जल है, यह जो जल है, यह अगर सागर में है तो इसमें भी हम लोगों ने क्या किया है, प्रदूषण फैलाया है, प्रदूषण फैलाया है, जिसको हमें क्या करना है, सुरक्षित करने के लिए, संरक्षण करने के लिए इसको क्या करना होगा, प्रदूषण मुक्त करना होगा, प्रदूषण मुक्त करना होगा। तो आगे हम आज देखेंगे कि आखिर हमने कौन-कौन से प्रयास कर रखे हैं, कौन-कौन से एफर्ट्स के माध्यम से हम इसको प्रदूषण मुक्त करने का प्रयास कर रहे हैं। दूसरा, जो हमारा स्थलीय, जो हमारा स्थलीय जल था, इसको भी हम लोग क्या कर चुके हैं, प्रदूषित कर चुके हैं, और इसका निगेटिव इंपैक्ट अब हमारे ऊपर नदियों के रूप में, झील के रूप में, तालाब के रूप में, सब रूप में दिख रहा है। तो जो हमारा जैविक घटक है यह क्या है, अपने अस्तित्व के लिए एक तरह से संघर्ष कर रहा है। ध्यान दीजिएगा, ये जो जैविक घटक है एक ऐसा जैविक घटक है जिसके बिना जीवन संभव नहीं है, जिसके बिना जीवन संभव नहीं। इसीलिए कहा जाता है कि आपको क्या करना चाहिए, जल संरक्षण करना चाहिए, जल संरक्षण करना चाहिए। तो जल संरक्षण करके आप क्या करेंगे, आप किसी न किसी इकोसिस्टम को प्रोटेक्ट करेंगे।
आप व्यक्तिगत तौर पर क्या कर सकते हैं कि जितना पानी का कम से कम प्रयोग करें, जितना पानी का रीयूज करें, उतना ही क्या होगा आपके लिए बेहतर होगा। तो ये हमारा पहला घटक था और वह कौन सा घटक हुआ, वह हुआ हमारा जल। अब इसी तरह से एक दूसरा घटक हम देखते हैं अपने इकोसिस्टम का। देखिए यहाँ पर है, तो देखिए हमने कहा भौतिक घटक, और इन भौतिक घटकों में पहला जो हमने घटक लिया वह कौन सा था, जल था। वह कौन सा था, देखो ये था जल। अब हम लेते हैं वायु को, वायु को एक घटक के रूप में लेते हैं और देखते हैं क्या वायु को हम लोगों ने सही छोड़ा है कि नहीं। एक सेकेंड दीजिए। तो अब हम क्या करेंगे, ठीक है, यहां पर आइए। अब हम दूसरा घटक लेते हैं, जो हमारा दूसरा भौतिक घटक है, दूसरा जो भौतिक घटक है वह क्या है हमारा जल। सॉरी, जल तो हमने देख लिया, वह है वायु। ठीक है, वह क्या है, वायु। तो वायु क्या है, वायु दरअसल गैसों का मिश्रण है, गैसों का मिश्रण है, ठीक है, गैसों का मिश्रण है। और यह जो वायु है, यह जो वायु है प्रत्येक जीव के लिए क्या है, महत्वपूर्ण है। प्रत्येक जीव के लिए क्या है, महत्वपूर्ण। अगर क्या होगा, एक सेकंड दीजिए मुझे, ये क्या है, प्रत्येक जीव के लिए महत्वपूर्ण है, प्रत्येक जीव के लिए महत्वपूर्ण, जीव के लिए क्या है, महत्वपूर्ण। अर्थात अगर कोई भी इकोसिस्टम है, मान लो यह एक कोई एरिया है और यहां का क्या हो, वायु प्रदूषण हो जाए, तो इसका मतलब क्या है कि वहां पर रहने वाले जीवों का अस्तित्व क्या हो जाएगा, खतरे में पड़ जाए। तो वायु क्या है, हमने कहा यह गैसों का मिश्रण है। इसको कैसे देखते हैं, तो अगर हम देखें तो गैसों का मिश्रण कौन से गैस है, यहां पर आपको नाइट्रोजन देखने को मिलेगा लगभग 78%, ठीक है, ये आपका नाइट्रोजन है। इसके साथ ही साथ ऑक्सीजन आपको मिलेगा यहाँ पर, इसी गैसों के मिश्रण ऑक्सीजन है लगभग 21% है। इसी के साथ साथ आपको ऑर्गन मिलेगा, ये भी लगभग 0.93% है। इसके साथ साथ आपको इसी में CO2 मिलेगा जो 0.03% है। इसी के साथ अन्य गैसें भी हैं और इस सभी गैसों का मिश्रण हमारे लिए क्या है, महत्वपूर्ण है, हमारे लिए क्या है, महत्वपूर्ण। अगर हम क्या करें, इनका जो कंपोजिशन है, इनका जो रासायनिक संरचना है, इसको अगर बदल देते हैं तो वायु क्या हो जाएगी, प्रदूषित हो जाएगी। आप खुद कल्पना करिए कि आपने देखा होगा कि जैसे ही वायु प्रदूषण होता है, हम लोग क्या होते हैं, हमारे सामने अस्तित्व का संकट आ जाता है। जबकि हम लोग क्या कर सकते हैं, एक एरिया से दूसरे एरिया में शिफ्ट भी हो सकते हैं, जा भी सकते हैं, लेकिन तुरंत क्या होता है, हमारे अस्तित्व पर संकट हो जाता है, हम बीमार पड़ जाते हैं, हम लोग, हमें कई तरह की शारीरिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। तो इसी तरह से ये जो वायु है, ये क्या है, प्रत्येक जीव के लिए। अगर हम क्या करते हैं, वायु प्रदूषण अगर हम वायु प्रदूषण करते हैं तो ये किसी भी इकोसिस्टम को, किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र को क्या कर सकता है, बर्बाद कर सकता है। पारिस्थितिकी तंत्र को यह क्या कर सकता है, इकोसिस्टम को यह क्या कर सकता है, नष्ट कर सकता है। अब प्रश्न आएगा कि आखिर वायु प्रदूषण से कैसे जीव नष्ट होगा। इसको इस रूप में समझिए, इसको इस रूप में समझिए। आप देखिए, हम ले लेते हैं दिल्ली का क्षेत्र, दिल्ली के और उसके आसपास का क्षेत्र। तो दिल्ली और उसके आसपास के क्षेत्रों में अभी क्या है, यहाँ पर प्रदूषण बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर क्या है, प्रदूषण बहुत ज़्यादा। आप देखिए, जब यहाँ पर प्रदूषण क्या है, बहुत ज़्यादा है, तो क्या हमारे वायुमंडल में रहने वाले जो पक्षी हैं, क्या उनकी संख्या यहाँ पर कम होगी कि ज़्यादा? आप देखेंगे तो पक्षियों की संख्या कम हो रही है। हमारे वायु में रहने वाले जितने भी छोटे मोटे कीट पतंगे हैं उनकी संख्या क्या हो रही है, घट रही है। तो आप कहोगे कि सर कीट पतंगों से क्या, नहीं, कीट पतंग हो या कोई भी सूक्ष्म आकार का जीव हो, हर जीव हमारे लिए इकोसिस्टम के लिए उतना ही वैल्यूएबल है, उतना ही महत्वपूर्ण है जितने हम और आप। हम लोग इस पृथ्वी को, इस प्रकृति को बहुत कुछ नहीं दे पाते, लेकिन अगर आप दीमक को देखें तो दीमक क्या करता है, वह जो भी हम, आ, बच, जो भी चीज़ होती है उसको सड़ा गलाकर मिट्टी में मिलाता है, और वो जो सड़ा गलाकर मिट्टी में मिला रहा है उसी से हमें पोषक तत्व मिलता है। तो अगर हम देखें तो पच-, हमें वायु के दिखाई देगा कि वायु प्रदूषण की वजह से दिल्ली और इसके आसपास के क्षेत्रों में पक्षियों की संख्या घट रही है, जितने भी सूक्ष्म आकार के जीव हैं उनकी संख्या घट रही है। और ये जो वायु प्रदूषण है, ये जो वायु प्रदूषण है, इसका जो प्रभाव है, इसका जो प्रभाव है वह प्लांट्स पर भी पड़ता है। वह किस पर पड़ता है? प्लांट्स पर भी पड़ता है और जितने भी एनिमल्स हैं उस पर भी पड़ता है। अर्थात जैसे हमारे ऊपर वायु प्रदूषण का प्रभाव पड़ता है, ठीक इसी तरह से वहाँ पर जब वायु प्रदूषण कहीं पर भी होता है तो उसका प्रभाव उन जीवों पर, अन्य जीवों पर भी क्या होता है, पड़ता है। अब ये जो वायु प्रदूषण है ये क्या हो रहा है, समय के साथ बढ़ रहा है। आपको पता है कि भारत जो है, भारत जो है वह विश्व के, विश्व के सर्वाधिक, सर्वाधिक, सर्वाधिक वायु प्रदूषण वाले क्षेत्र में आता है, वायु प्रदूषण वाले देश में आता है, वाले देश के रूप में भी यह जाना जाता है। इसका मतलब क्या है कि जो हमारा एक भौतिक घटक है वायु, हम उसको प्रदूषित करने के मामले में बहुत आगे हैं। हम ये प्रदूषण कैसे फैलाते हैं? हम ये घरेलू कार्यों के द्वारा प्रदूषण फैला रहे हैं, है ना। हम बहुत से ऐसे कार्य करते हैं घरेलू स्तर पर जिसमें वायु प्रदूषण होता है। हम उद्योग के स्तर पर कर रहे हैं, हम लोग परिवहन के रूप में कर रहे हैं, ठीक है, हम लोग इसका जो वायु प्रदूषण है यह कृषि कार्य में भी कर रहे हैं। कृषि कार्य में कैसे करते हैं, हमारे यहाँ पर कोई भी फसल खड़ी है, ऊपर से हमने काट लिया, बाकी को हमने क्या कर दिया, जला दिया, तो हम कृषि कार्य के रूप में भी वायु प्रदूषण कर रहे हैं। हम इसके अलावा व्यक्तिगत तौर पर भी कर रहे हैं, व्यक्तिगत तौर पर भी हम क्या कर रहे हैं, वायु प्रदूषण कर रहे हैं। हम कहीं पर जाते हैं, हम क्या करते हैं, सिगरेट पीते हैं, स्मोकिंग करते हैं, और हमने क्या किया, हमने उसको फेंक दिया और उसको सिगरेट से आग लग जाती है। तो हम लोग देख रहे हैं, हम लोग क्या कर रहे हैं, जंगलों को जला रहे हैं। हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग जितने भी जीवाश्म ईंधन का दहन कर रहे हैं, इससे क्या हो रहा है, ये हो रहा है। जितना भी हमारे पास ऐसी चीजें हैं जिनके जलने से कार्बन डाइऑक्साइड से लेकर अन्य गैसें निकलती हैं, हम वो उन क्रियाओं में क्या है, अपने आप को संलिप्त किए हुए, इससे क्या हो रहा है, हमारा यहाँ पर वायु प्रदूषण हो रहा है। और जैसा कि कहा हमने कि हम विश्व में सर्वाधिक वायु प्रदूषण वाले देशों में आते हैं, और इसी के कारण हमारे यहाँ के लोगों का जो हेल्थ है इस पर निगेटिव इंपैक्ट एयर पॉल्यूशन का दिख रहा है। आपको विश्व की एक रिपोर्ट बताती है कि विश्व में आठ लाख लोग, आठ लाख लोग क्या होते हैं, हर साल किससे मर जाते हैं, वह वायु प्रदूषण से मर जाते हैं। वायु प्रदूषण की वजह से उनकी मृत्यु होती है। तो क्या यह सिर्फ लोगों की मृत्यु होती है या फिर यह अन्य जीवों पर भी इसका निगेटिव पड़ता, इंपैक्ट पड़ता है, अन्य जीवों पर भी निगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। देखिए जो पक्षी होते हैं, देखा होगा आपने, पक्षी क्या करते हैं, प्रवास करके आते हैं। प्रवास करके एक स्थान से दूसरे स्थान पर किस लिए आते हैं, प्रजनन करने के लिए। लेकिन जब किसी स्थान का वायु प्रदूषण लंबे समय तक बना रहता है तो वहां से क्या होता है, पक्षी अपने आप को शिफ्ट कर लेते हैं। तो जो हमारा दूसरा घटक है जिसको हम वायु के रूप में बोल रहे हैं, ये वायु भी क्या हो रही है, प्रदूषित हो रही है। और प्रदूषित होने की वजह से जो हमारा इकोसिस्टम है वह डैमेज हो रहा है। अब इसको और एक थोड़ा सा व्यवहारिक तरीके से समझिए। मान लेते हैं एक घास का मैदान है, घास का मैदान है, और ये जो घास का मैदान है ये क्या है, एक इकोसिस्टम का पार्ट है। ये क्या है, एक इकोसिस्टम का पार्ट है। ये क्या है, एक इकोसिस्टम का पार्ट है। अब जब यह घास जो है यह इकोसिस्टम का पार्ट है तो स्वाभाविक है इस इकोसिस्टम के लिए वायु भी क्या है, इंपॉर्टेंट है। लेकिन कल्पना कीजिए कि यहाँ पर जो वायु है उसमें इतना ज़्यादा प्रदूषक तत्व है, उसमें इतना धूल राख है, उसमें पीएम 2.5 जैसे मटेरियल इतने ज़्यादा हैं, उसमें वहाँ की जो वायु है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर के ऑक्साइड, मोनोऑक्स, कार्बन मोनोऑक्साइड इतना ज़्यादा है कि वहाँ के जो जीव हैं वो धीरे धीरे क्या होगा, उनकी इफिशियंसी कम होने लगेगी। आप खुद देखेंगे कि जब आप क्या होते हैं, आप शहरी क्षेत्र में जाते हैं तो शहरी क्षेत्र में जब वायु प्रदूषण का समस्या आप देखते हैं तो वहां पर आपकी इफिशियंसी कम होने लगती है, अर्थात आप बहुत जल्दी थकने लगते हैं, आप ज़्यादा कार्य नहीं कर पाते। ठीक इसी तरह से हर इकोसिस्टम के लिए हमारा क्या है, ये जो वायु है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लेकिन क्या होता है कि जब हम अपनी जो भी क्रियाएं कर रहे हैं उन क्रियाओं की वजह से वायु प्रदूषण हो रहा है। अगर आप कई रिपोर्ट्स देखेंगे तो यह बताया जाता है कि जो, एक सेकेंड, कई रिपोर्ट्स में देखेंगे तो आपको पता चलेगा 1750, ये 1750 वह समय है जब पूरे विश्व में औद्योगिक क्रांति हुई। औद्योगिक क्रांति की प्रारंभ कहां से होता है? औद्योगिक जो क्रांति है वह इंग्लैंड से प्रारंभ हुई थी 1750। देखते देखते पूरे विश्व में ये फैले। लेकिन औद्योगिक क्रांति ने क्या किया, जो हमारा पूरे विश्व का ये जो वायु प्रदूषण था इसमें महत्वपूर्ण रोल है। और इसी के कारण देखा जाता है कि 1750 के बाद जीवों की संख्या, जीवों की जो संख्या है वह तेजी से घटी है, वह संख्या तेजी से घटी है। अर्थात वायु प्रदूषण ने क्या किया है, वायु प्रदूषण ने क्या किया है, वायु प्रदूषण ने जीवों के लुप्त होने की जो दर है, लुप्त होने की जो दर है उसको बढ़ा दी, उसको बढ़ा दिए। अब सोचिए जब हमारे इकोसिस्टम से ये जीव ही लुप्त होने लगेंगे तो फिर बचेगा ही क्या, फिर बचेगा ही क्या। क्लियर है? नोट कर लिया आप लोगों ने, नोट कर लिया आप लोगों ने, यहां तक क्लियर हुआ, नोट किया आप लोगों ने? एस के टीच जी कह रहे हैं सर डेफिनेशन। बच्चों मैं किसकी डेफिनेशन लिखवाऊं, किसकी डेफिनेशन? वायु की डेफिनेशन लिखवाऊं, किसको लिखवाऊं? डेफिनेशन के चक्कर में मत पड़िए, मैं आपको कुछ नोट्स आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, उनको पढ़ लीजिए, बाकी आप लिखते रहिए, इसी तरह से लिखते रहिए। डेफिनेशन इंपॉर्टेंट नहीं है, कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है, डायमेंशन इंपॉर्टेंट है, किस तरह से कितने एंगल से हम टॉपिक को देख रहे हैं, यह इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? चले अगले घटक पर पढ़ते हैं, अगले घटक पर बढ़ जाते हैं। तो हम लोगों ने ये जो घटक था भौतिक घटक, इसमें एक वायु को देख लिया। अगला जो हमारा भौतिक घटक, इसको आप अगर चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले लीजिए, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं हम यहाँ पर। तो अगला जो हमारा भौतिक घटक है उसमें है स्थल। हमारा जो अगला भौतिक घटक है उसमें हमें डिस्कस करना है, वह है हमारा स्थल। और स्थल को दो रूप में, एक तो हम क्या करेंगे, इसको स्थल मंडल के रूप में देखेंगे, स्थल मंडल के रूप में देखेंगे, अर्थात जो भी इकोसिस्टम है वह किसी स्थल मंडल का हो सकता है पार्ट हो। और दूसरा हम देखेंगे स्थल को स्थल मंडल और इसको मिट्टी के रूप में भी देखेंगे, मिट्टी के रूप में, अर्थात सॉइल के रूप में भी इसको हम देखेंगे। अब देखिए एक एक करके देखते हैं। तो जो हमारा इकोसिस्टम है, तो अगर वह स्थलीय है, वह स्थलीय इकोसिस्टम है, स्थलीय इकोसिस्टम है, तो उसके लिए क्या है, उसके लिए यह जरूरी है कि स्थल क्या हो, सुरक्षित रहे। स्थल क्या हो, सुरक्षित रहे। प्रश्न आएगा कि आखिर इस स्थल को खतरा किससे है, इसको खतरा किससे, किससे इसको सुरक्षा प्रदान करना है। तो खतरा क्या है, यह जो हमारा स्थलीय भाग है इसका जो उपयोग है वह परिवर्तित हो रहा है। यह जो स्थल है इसका उपयोग परिवर्तित हो रहा है। कैसे? अब हम क्या कर रहे हैं, औद्योगिकरण के लिए हम भूमि का अधिक प्रयोग कर रहे हैं। औद्योगिकरण के लिए, शहरीकरण के लिए, शहरीकरण के लिए, यातायात के लिए, यातायात के लिए हम क्या कर रहे हैं, ज्यादा भूमि का। इसी तरह से कृषि कार्य के लिए हम क्या कर रहे हैं, अब स्थल का बहुत ज्यादा प्रयोग कर रहे हैं। अब जब हम स्थल का प्रयोग उन कार्यों के लिए कर रहे हैं जिनका जो हम पहले नहीं करते थे, अर्थात एक सीमित एरिया में, पहले स्थल के एक सीमित एरिया में उद्योग हुआ करते थे, शहर हुआ करते थे, संचार के साधन होते थे, यातायात के साधन होते थे। अब हम उनका क्या कर रहे हैं, प्रयोग बदल रहे हैं। तो प्रयोग बदलने से इनका उपयोग जो हम जिस तरह से प्रयोग कर रहे थे, जब हम इनका प्रयोग बदल रहे हैं तो क्या बताइए, यह जो इकोसिस्टम है वह बदल रहा होगा कि नहीं? कैसे बदल रहा है, क्या हो रहा है, जो घास का मैदान है, जो घास का मैदान है वह क्या था, स्थलीय इकोसिस्टम का ही पार्ट था, वह क्या हो रहा है, कम हो रहा है। जो जंगल वाला क्षेत्र था, जंगल वाला जो क्षेत्र था, जंगल वाला जो क्षेत्र है वह किसका इकोसिस्टम है, स्थल का इकोसिस्टम है, वह क्या हो रहा है, कम हो रहा है। ध्यान दीजिएगा, यहां पर जो हमारी घाटियां थी, जो हमारी घाटियां थी, उन घाटियों में जनसंख्या कम थी। घाटियों का जो इकोसिस्टम है वह किससे संबंधित था, स्थल से था। इसी तरह से अगर देखेंगे तो आपको बहुत से एरिया ऐसे दिखाई देंगे कि उन स्थलों पर पहले क्या था, वहाँ पर ग्रीनरी थी, वहाँ पर प्लांट्स था, वहाँ पर जीव हुआ करते थे। जैसे आप एक दलदली क्षेत्र ले लीजिए, वेटलैंड ले लीजिए, दलदली क्षेत्र, दलदली क्षेत्र का संबंध किससे है, स्थलीय इकोसिस्टम से। हमने सबको क्या कर दिया, हमने इन सबको बर्बाद कर दिया। हमने क्या किया, इनका उपयोग अब हम अपने रूप में कर रहे हैं, जिससे यहाँ पर रहने वाले, यहाँ पर रहने वाले जितने भी प्लांट्स और एनिमल्स थे, जितने भी प्लांट्स और एनिमल्स थे, उनकी संख्या क्या हो रही है, घट रही है, या फिर उनकी जो विविधता थी उसमें कमी देखी जा रही है। अर्थात हम लोगों ने अपने लिए अब हमारे जो स्थलीय इकोसिस्टम है इसको बहुत ज़्यादा डैमेज किया है। कैसे कैसे डैमेज किया है, हम लोगों ने औद्योगिकरण किया, शहरीकरण किया, यातायात के साधनों का विकास किया, कृषि कार्य किया। इन सभी कार्यों में हम भूमि के स्वरूप को क्या कर रहे हैं, बदल रहे हैं। और यही कारण है कि आज ये जो हमारा स्थल मंडल है ये क्या है, ये कम स्थायी है। ये क्या है, कम स्थायी। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, तो अगर आप देखेंगे तो हमारा जो स्थलीय इकोसिस्टम है इस पर इतना निगेटिव इंपैक्ट पड़ चुका है कि आज, आज जहां पर जीवन है, जहां पर स्थल के जिस भाग पर जीवन है वहां पर जीवन कब तक रहेगा निश्चित नहीं है। कारण क्या है, मानवीय आवश्यकताएं उन क्षेत्रों का क्या कर रही हैं, दोहन कर रही हैं। जैसे आज का न्यूज़पेपर आपने पढ़ा होगा तो महाराष्ट्र के, महाराष्ट्र के मुंबई वाले क्षेत्र में एक आरे जंगल क्षेत्र है। वो जो आरे जंगल वाला क्षेत्र है उसको हम काट रहे हैं। वह क्या है, इस स्थलीय इकोसिस्टम का एक पार्ट हुआ करता था, वह क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। वहां पर जो जीवन है, वहां पर रहने वाले जो जीव हैं, वह क्या होगा, उनका जीवन कितने दिन तक वो कोई सुनिश्चित नहीं। ऐसे ही अब हम लोगों ने हमने हसदेव जंगल क्षेत्र छत्तीसगढ़ का देखा, उसको बचाने के लिए वहां के आदिवासी क्या कर रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं। कितने दिन बचा पाएंगे पता नहीं। इसी तरह से देखिए हमारे चारों ओर पहले बहुत से घास के मैदान हुआ करते थे, वहां पर बहुत से एरिया में तालाब हुआ करता था, बहुत से एरिया में दलदली क्षेत्र हुआ था। अब वो सब क्या हो चुका है, समाप्त हो चुका है। अर्थात हम लोग स्थल को क्या कर रहे हैं, बहुत उस पर ज़्यादा निगेटिव इंपैक्ट डाल रहे हैं। उसके अलावा यह जो स्थल से जुड़ा हुआ एक मिट्टी है, तो मिट्टी को क्या कर रहे हैं हम लोगों ने, मिट्टी का जो प्रदूषण है वह चरम पर पहुंचा दिया है। और मिट्टी जो है, चूंकि आपको पता है कोई भी जो मिट्टी होती है उसका जो सबसे ऊपरी भाग है इसी में क्या होता है, पोषक तत्व होता है। तो मिट्टी का जो हमने पोषक तत्व था उसका तो क्या किया, बहुत ज़्यादा उपयोग किया। अब जब हमने उपयोग कर लिया है तो यह जो पोषक तत्व है यह क्या हो गई, इनकी मात्रा क्या हो गई है, कम हो गई। और इसी के कारण मिट्टी का अधिकांश भाग क्या हो रहा है, बंजर होता जा रहा है, या उसकी उत्पादकता क्या हो रही है, घट रही है। उसकी उत्पादकता क्या हो रही है, घट रही है। और इसी के कारण हम मिट्टी में जिन जीवों का विकास हो सकता था वह नहीं हो रहा। इस मिट्टी में हमने क्या किया है, हमने रासायनिक उर्वरकों का इतना ज़्यादा प्रयोग किया, हमने इतना ज़्यादा गहन कृषि की, डेंस, अ, एग्रीकल्चर किया, गहन कृषि किया कि यह जो हमारी मिट्टी थी अब इसकी उत्पादकता धीरे-धीरे क्या हो चुकी है, समाप्त हो चुकी है। और जब समाप्त हो चुकी है तो इसी के कारण स्थल पर मिलने वाले जितने भी इकोसिस्टम है, चाहे वो घास के रूप में हो, चाहे वो जंगल के रूप में हो, चाहे वो पर्वत के रूप में हो, सब समाप्त हो चुके हैं। इसी स्थल का एक भाग है हमारे पर्वत और घाटियां, पर्वत और घाटियां। लेकिन आप अभी देखेंगे तो हम क्या कर रहे हैं, पर्वतों को हम लोगों ने इतना ज़्यादा तोड़ फोड़ किया है कि यहाँ पर लैंडस्लाइड की घटना आपको देखने को मिले। ये जो लैंडस्लाइड की घटना, भूस्खलन की घटना है, क्या जब कहीं भूस्खलन होता है तो वहाँ का इकोसिस्टम डैमेज नहीं होता? काफ़ी ज़्यादा डैमेज होता है। हम लोग पर्वतों को काट रहे हैं, पठारों को काट रहे हैं, हम लोग क्या कर रहे हैं, जिस तेज़ी से माइनिंग की क्रिया कर रहे हैं, जो माइनिंग की क्रिया कर रहे हैं, या इसी स्थलीय इकोसिस्टम को हम डैमेज करने का प्रयास कर रहे हैं। हम जितना भी अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए, आवश्यकताओं की अपनी पूर्ति के लिए ये जो मिट्टी है इसको जितना खोद रहे हैं, जितना हम इसका अन्य प्रयोग कर रहे हैं, उससे हमारे इकोसिस्टम पर क्या पड़ रहा है, निगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है। आप चाहें आप अमेजन के जंगलों को उठाकर देख लीजिए, वहाँ पर आपको पता चलेगा कि ये जो स्थल वाला भाग था उसको हमने जो है कि पूरी तरह से बर्बाद किया। कैलिफोर्निया के जंगल देख लीजिए, उत्तराखंड के जंगलों को देख लीजिए, भारत के अन्य जंगलों को देख लीजिए, तो यह सब जो जंगल क्षेत्र थे ये स्थलीय इकोसिस्टम के पार्ट हुआ करते थे, लेकिन हमने इस स्थलीय इकोसिस्टम को कहीं का भी नहीं छोड़ा। दरअसल यह जो हमारा मानवीय सभ्यता जिसको हम कहते हैं, ये कहाँ पर विकसित हुई? स्थलों पर विकसित हुई, और इसी स्थल पर हमको क्या मिलते हैं, मैदानी क्षेत्र मिलते हैं। लेकिन आपको पता है कि ये जो मैदानी क्षेत्र है, ये यहाँ पर जितनी जनसंख्या का घनत्व जितना ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, वहाँ पर संसाधनों पर दबाव उतना ही ज़्यादा बढ़ रहा है और उसके वजह से वहाँ का इकोसिस्टम डैमेज हो रहा है। एक बहुत अच्छा एक उदाहरण होगा, आप क्या कर सकते हैं, सुंदरबन डेल्टा को देख सकते हैं। तो जो सुंदरबन डेल्टा है वह पहले बहुत बेहतर जो है कि इकोसिस्टम का उदाहरण होता था, लेकिन अब हमने उसको इतना ज़्यादा डैमेज किया है कि वहाँ पर वहाँ के जो जीव हैं उनकी विविधता घट रही है, जंगल का क्षेत्र जो डेल्टा वाला क्षेत्र है वो संकुचित हो रहा है। हमने जितने भी, चाहे वायु हो, जल हो, स्थल हो, हर जगह निगेटिव इम्पैक्ट किया है। इसी के कारण जब हमारे लिए कोई इकोसिस्टम सामने आता है तो उसको संरक्षण करने की जो बात आती है तो हम क्या कर, हमें क्या करना होता है, तीनों ही इसके घटकों को, अर्थात स्थलीय घटक, जलीय घटक और वायु के घटक पर क्या करना होता है, ध्यान देना होता है। तो जब भी आप पॉलिसी मेकिंग करिएगा, जब भी कोई केस स्टडी, केस स्टडी सॉल्व कीजिएगा और मान लेते हैं किसी झील, तालाब, नदी का इकोसिस्टम का कोई आपसे केस स्टडी, केस स्टडी पूछ लिया जाए तो आप क्या करेंगे, इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए तब आप आंसर देंगे। क्या यहाँ तक आप समझ पाए? क्या आप यहाँ तक समझ पाए? प्लीज बताइए, समझ पाए आप? बच्चे नोट कीजिए, इसको नोट कीजिए।
बच्चे पीडीएफ नहीं, इसको देखो, जो चीज़ें मैं बोर्ड पर लिख लिख कर पढ़ा रहा हूँ इसका पीडीएफ नहीं है, बाकी जो टाइप मटेरियल होता है उसका पीडीएफ मिलेगा। इसको आपको नोट ही करना होगा, ये जितने आ, मैं लिख लिख कर पढ़ा रहा हूँ इसको नोट करना होगा, ठीक है। तो आज हमने क्या किया, आज हम लोगों ने अपने ये जो हमारा इकोसिस्टम है, ये जो हमारा इकोसिस्टम है, इसके किस घटक को हमने बात किया, हमने भौतिक घटक को। कल हम क्या करेंगे, हम अपने इकोसिस्टम के जैविक घटकों को डिस्कस करेंगे। कल हम क्या करेंगे, अपने इकोसिस्टम के जैविक घटकों को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो कल हम मिलते हैं, जैविक घटकों पर बात करेंगे। आपके लिए इंपॉर्टेंट सूचना यह है कि जब भी आप कोर्स लेंगे तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी जो तैयारी है व्यवस्थित हो, किसी एजुकेटर के प्रॉपर गाइडेंस में हो, आपको कहीं पर कोई दिक्कत आए तो एजुकेटर आपके सपोर्ट में हो, आपको गाइडेंस प्राप्त करें, तो आप यहाँ क्या कीजिएगा, कोर्स लेते समय इस कोड को जरूर यूज कीजिएगा। दूसरा, आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, वहीं पर आपको क्लास की सभी सूचनाएं प्राप्त होंगी। और हम लोग मिलते हैं सात बजे एनसीईआरटी क्रांति बैच में। एनसीईआरटी क्रांति बैच बिल्कुल निःशुल्क आपके लिए रखा गया है, आप उसको क्या कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शनल विषय लॉन्च हो रहा है, आप कोई भी ऑप्शनल विषय का कोर्स कर सकते हैं। किस तरह से, मेरा कोड यूज करके, और मेरा जो कोड है वो कौन सा है, S U N I L B, Sunil B, ठीक है। ये जो कोड है इसको याद रखिएगा, इसके माध्यम से आप बढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो आज के सेशन में इतना ही। Thank you so much, thank you so much, thank you.